जहां से कोरोनावाइरस पूरी दुनिया में फैला वहां से एक अच्छी कबर आ रहे है यानी चीन से चीन के मुहान से पूरी दुनिया में फैले कोरोनावाइरस की बज़े से 1,777,740 लोग संक्रमित हुए है जबकि 6,687 लोगों की मौत हुई है अब एक अची खबर चीन से ये आई है की चीन के विझ्ञानिकों ने प्रेयोग शाला में कुछ बंदरों को कोरोना वाइरस संक्रमित किया था अब इन बंदरों के शरीर ने इस वाइरस के खिलाफ इम्म्यूनिटी हसल कर ली है बंदरों दोरा कोरोना वाइरस के खिलाफ इम्म्यूनिटी विक्सित करने का मतलब यह है कि इनसान भी अपनी इम्म्यूनिटी को मजबूत करके इस विमारी से लड़ सकते हैं यानि अब इन बंदरों के शरीर से अंटी बॉडिस लेकर नए वैक्सिन बनाए जा सकते हैं अंटी बॉडिस हमारे शरीर में रहने वाले वो सिपाही हैं जो बाहर से होने वाले बैक्टीरिया और वाइरस के हमले से बचाते हैं बिमारी उसे लड़ते हैं और हमें किसी भी प्रकार के संक्रमट से बचाते हैं चीन के वेग्यानिक अब बंदर से लिए गए antibodies का इंसानों पर परिक्षंड एक महिदे में शुरू करेंगे सिर्व इतना ही नहीं जो लोग कोरोना से खीक हो चुके हैं उनके antibodies को लेकर भी चीन वेक्सिन बनारी की तयारी में हैं आपको बता दे कि चीन में अब तक 75,000 से ज़्यादा लोग कोरोना वाइरस से मुक्त हो चुके हैं यानि ठीक हो चुके हैं अब इनके शरीर से antibodies लेकर vaccine विक्सित किया जाएगा साथ ही उसे बंदरों के antibodies से मिला कर देखा जाएगा कि कितनी समानता है लोगों को यह भी डर है कि अगर उन्हें दोबारा कोरोना वाइरस हो गया तो आपको बता दे कि दोबारा कोरोना वाइरस का संक्रमन सिर्फ शूनियों दिसेम्लव एक से एक फीजदी लोगों को ही हो रहा है इसलिए विज्ञानिकों को पूरी उमीद है कि एक बार वैक्सिन विक्सित होने के बाद किसी को दोबारा कोरोना का संक्रमन होता है तो भी उसे असानी से ठीक कर लिया जाएगा कोरोना वाइरस जूड़ी ऐसी और भी कई खबरे सबसे पहले पाने के लिए बनी रहे हमारे साथ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही डिटिस्ट और इंटरस्टिंग न्यूस के लिए